हेलो बच्चों, आज हम क्लास टेंथ की हिंदी क्षितिज पाठ्य पुस्तक का पहला पाठ आज हम पढ़ेंगे, जो कि सूरदास का पद है। सूरदास भक्ति काल के सर्वश्रेष्ठ कवि थे। इन्होंने इस पाठ में अपने चार पद जो हैं उन्होंने दिए हैं। ये चारों जो उनके पद हैं वो सूरदास के भ्रमण गीत से लिए गए हैं। तो सबसे पहले हम पहला पद प्रारंभ करेंगे। उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, अपरस रहत स्नेह तगाते, नाहिन मन अनुरागी। पुरैन पात रहत जल भीतर, तारस देह न दागी। ज्यो जल माह तेल की गागरी, बूंद न ताको लागी। प्रीत नदी में पाँव न बोरो, दृष्टि न रूप परागी। सूरदास अबला हम भोरी, गुड़ चाटी ज्यो पागी। सबसे पहले प्रथम पद में जितने भी कठिन शब्द हैं, मैं उन कठिन शब्दों का आपको शब्दार्थ बताती हूँ। बड़ भागी, बड़ भागी का मतलब होता है भाग्यवान। अपरस रहत, अपरस का मतलब होता है अनछुआ, जिसको छुआ न गया हो। तगा, तगा मीन्स धागा, बंधन। अनुरागी, अनुरागी यानी प्रेम में डूबा, अनुराग की मतलब होता है अनुराग, अनुराग यानी प्रेम में डूबा हुआ। पुरैन पात, पुरैन पात का अर्थ होता है कमल का पत्ता। ज्यों जल मा, यहाँ पर ज्यों, ज्यों का मतलब जैसे, ज्यों जल मा, मा मतलब बीच में। बोरियो, बोरियो माने डुबोया गया। परागी, परागी का अर्थ होता है मोहित होना। अबला, अबला का अर्थ होता है नारी। अब इस पद का मैं आपको भावार्थ बताती हूँ। ये जो प्रस्तुत पहला जो पद है, इसमें गोपियाँ कृष्ण के मित्र उद्धव पर व्यंग करती हैं। कृष्ण मथुरा चले गए हैं और स्वयं नहीं लौटे हैं और वो अपने मित्र उद्धव के माध्यम से योग संदेश भेजते हैं। गोपियाँ सगुण मानती हैं, सगुण धर्म का पालन करती हैं और वह उद्धव के निर्गुण ब्रह्म के निर्गुण ब्रह्म को स्वीकार नहीं करती हैं। तो जब उद्धव गोपियों को निर्गुण का संदेश देते हैं और तब इस बात को जान करके गोपियाँ उन पर व्यंग करती हुई कहती हैं कि हे उद्धव, आप तो बहुत ही भाग्यशाली हैं, क्योंकि आप कृष्ण के निकट रहते हुए भी उनके प्रेम में नहीं पड़े। अपरस रहत स्नेह तगाते नाहिन मन अनुरागी, यानी अपरस या अपरस का मतलब क्या बताया था मैंने? अपरस का मतलब होता है अनछुआ, यानी अर्थात यानी उनके स्नेह के धागे से आप दूर रहे। आपके मन में नाहिन मन अनुरागी, आपके मन में अनुराग यानी प्रेम उत्पन्न नहीं हुआ। पुरैन पात रहत जल भीतर, जैसे।
जो कमल का पत्ता होता है वह जल के भीतर रहता है, लेकिन फिर भी वह गीला नहीं पड़ता, यानी इस पर कहने का तात्पर्य यहाँ पर कि उस पर दाग नहीं पड़ता है। जैसे ज्यों जल माह तेल की गागर, यहाँ पर ज्यों शब्द का प्रयोग हुआ है, ज्यों उत्प्रेक्षा अलंकार है, ज्यों जल माह, माह मत का अर्थ होता है बीच में, जैसे तेल से चिपड़े हुए जो घड़ा है यानी गागर पर पानी की बूंद ठहरती नहीं है, उसी प्रकार उद्धव पे कृष्ण का प्रेम का असर नहीं हुआ। प्रीत नदी में पाँव न बोरो, यानी उद्धव तो प्रेम की नदी के पास तो है, यानी कृष्ण के पास तो है, कृष्ण के प्रेम में नहीं पड़े, यानी कि प्रेम की नदी में उन्होंने अभी पैर नहीं डुबोया। दृष्टि न रूप परागी, अर्थात उनका मन जो है उनके कृष्ण के रूप सौंदर्य से मोहित नहीं हुआ। गोपियाँ कहती हैं सूरदास अबला हम भोरी गुड़ चाटी जो पागी। सूरदास कहते हैं कि गोपियाँ ये कहती हैं कि अबला यानी हम जो है वह अबला और भोली है, नादान है, और वे तो कृष्ण के प्रेम में, यानी उन्होंने अपने कृष्ण के प्रति अपार प्रेम को इस पंक्ति में व्यक्त किया है कि वे तो कृष्ण के प्रेम में इस तरह लिपटी होती हैं जैसे गुड़ जो होता है वह चींटियों से लिपट जाता है, उसी प्रकार गोपियाँ कृष्ण के प्रेम में डूबी हुई हैं, कि कृष्ण के प्रेम में लिप्त हुई हैं। इस पद का मैं कुछ काव्य सौंदर्य बताने का प्रयास करती हूँ। पहला सबसे बड़ी बात यह है कि सूरदास ने अपनी काव्य को ब्रज भाषा का प्रयोग किया है और इन्होंने श्रृंगार रस के अतिरिक्त उन्होंने गोपियों की विरह की बात भी की है, उनका मार्मिक व्यक्त हुआ है इस पंक्तियों में। प्रीति नदी, प्रीति नदी जो शब्द है इसमें रूपक अलंकार, प्रीति रूपी नदी, यानी इस शब्द में रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। पुरैन पात रहत जल भीतर, इसके अंदर उपमा अलंकार का प्रयोग हुआ है। ज्यों जल माह तेल की गागर, यहाँ ज्यों यानी प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग हुआ है। इसी प्रकार उद्धव तुम हो अति बड़ भागे, ये जो पंक्ति है इसमें वक्रोक्ति अलंकार यानी व्यंग्यपूर्ण वक्रोक्ति अलंकार का प्रयोग हुआ है। प्रस्तुत पद जो है वह इसमें उनकी कल्पना, कवि की कल्पना बहुत ही अनूठी आपको दिखाई पड़ेगी।
अब हम दूसरी पंक्ति की ओर बढ़ते हैं। मन की मन ही माझ रही, कहिए जाई कौन पे उद्धव नाही परत कही। अवधि आधार आस आवन की तन मन बिथा सही। अब इन जोग संदेशन सुन सुन बिरहिन बिरह दही।
चाहत हुती गुहार जितहिते उत तय धार बही। सूरदास अब धीर धरई क्यों मर ज़्यादा न लही। प्रस्तुत छंद में गोपियाँ जो है अपने मन की व्यथा, उनके मन में जो कष्ट है, अपने मन में जो दुख है, उसका वर्णन करती हुई उद्धव से कहती हैं। सर्वप्रथम इस पंक्ति में भी हम कठिन शब्दों के अर्थ आपको बताते हुए आगे बढ़ते हैं। अवधि अवधि का मतलब होता है समय। अवधि का मतलब समय। आवन मतलब आगमन। बिथा बिथा का मतलब होता है कष्ट, पीड़ा, व्यथा। दही दही का मतलब जल रही हैं। हुती मतलब थी। और गुहारी करना है मतलब विनती करना। जिता ही ते, जिता ही मतलब जिस ओर से, जहाँ से। धार, यहाँ पर धार शब्द का योग की प्रबल जो धारा है, उस पर धार शब्द का प्रयोग किया गया है। धरही धरही मतलब धारण करना और मर ज़्यादा मर ज़्यादा यानी मर्यादा, न लही न लही लही शब्द यानी नहीं रखी। अब इन कठिन शब्दों का अर्थ बताने के पश्चात मैं इस पूरी पंक्ति का आपको भावार्थ बताती हूँ। ये दूसरे पद में गोपियाँ जो कृष्ण के जाने के बाद बहुत दुखी हैं, लेकिन अपने दुख का वर्णन वह किसी से कह नहीं पाती हैं तो अपने मन की बात, अपनी व्यथा, अपने मन की पीड़ा वह उद्धव से कह रही हैं और वह कहती हैं, मन की मन ही माझ रही। यानी कृष्ण तो मथुरा चले गए, अब वे अपने मन का दर्द, अपने मन की पीड़ा, अपना दुख किससे जाकर कहें, उसको व्यक्ति किससे कहें, लेकिन किसी के सामने वह नहीं कह पा रही हैं। कहिए जाई कौन पे उद्धव ना ही परत कहीं, ना ही मतलब किसी के सामने, लेकिन किसी के सामने कह नहीं पाती, बल्कि अपने दुख को अपने मन में ही दबाने की कोशिश करती हैं। अवधि आधार आस आवन की तन मन बिथा सही। अवधि, अवधि का अर्थ मैंने क्या बताया था, समय। तो यहाँ पर पहले तो कृष्ण ने आने को कहा था, तो कृष्ण के आने के इंतजार में उन्होंने अपना दर्द सहा, लेकिन अब कृष्ण के, कृष्ण के स्थान पर कौन आ रहा है, उनके मित्र आ रहे हैं। तो कृष्ण के स्थान पर उद्धव योग संदेश लेकर आ रहे हैं। तो वह जो है अब इन जोग यानी जो कृष्ण प्रेम तो भेज नहीं रहे हैं, साथ ही वह उद्धव का योग संदेश जो उन तक भेजे हैं, तो कहती हैं अब इन योग यानी आपके द्वारा, उद्धव के द्वारा दिए गए योग संदेश को सुन सुनकर विरहीन विरह दही, उनके मन की जो पीड़ा है वह और भी बढ़ रही है। चाहत हुती गुहार जीते थे। गुहार मतलब मैंने क्या बताया था, गुहार का मतलब होता है पुकारना, विनती करना। तो जहां और जब हम चाहते हैं कि आ, हम जिससे विनती करना चाहते हैं, जिससे हमें आशा है, उसके बदले में उतदे धार पई, उधर से ही योग संदेश की पीड़ा की ज्वाला बह रही।
उस धारा ने गोपियों के वीरा अग्नि में घी का काम किया। अर्थात जो उद्धव उनको ज्ञान योग संदेश दे रहे थे तो गोपियों को शांत करने आए थे, पर गोपियों की जो वीरा रूपी अग्नि थी, इससे और अधिक तीव्र हो गई। सूरदास जी कहती हैं कि गोपियाँ कहने लगी, अब वह धैर्य क्यों धारण करें? उनको धैर्य था कि कृष्ण आएँगे उनसे मिलने, आशा थी, तो अब वह धैर्य क्यों धारण करें? क्योंकि कृष्ण ने अपनी प्रेम का मर्यादा का पालन नहीं किया, अपनी मर्यादा नहीं रखी। कृष्ण ने उन, उनकी मर्यादा ये थी कि कृष्ण आते मथुरा से और गोपियों के प्रेम को स्वीकार करते, लेकिन उन्होंने अपनी मर्यादा का पालन नहीं किया, इसलिए गोपियाँ धीरज धारण नहीं करती हैं। अब हम काव्य सौंदर्य की ओर बढ़ते हैं। इस काव्यांश में कृष्ण के प्रति गोपियों का जो प्रेम है उसकी गहराई गहराई बताई गई है। सुनि सुनि, ये जो शब्द है सुनि सुनि में पुनरुक्त प्रकाश अलंकार का प्रयोग हो गया है। वक्रोक्ति अलंकार तो है ही है। अनुप्रास की भी अनुप्रास भी यहाँ पर देखा गया है। मन की मन ही माज रही, माँ शब्द की बार बार आवृत्ति हो रही है। अवधि आधार आस आवन की, यहाँ पर अ की आवृत्ति कई बार हो रही है। विरहीन विरा विरहीन विरा, यहाँ पर ब और धीर धरई, ध शब्द, ध जो वर्ण है उसकी आवृत्ति हो रही है। तो इन वाक्यों में, इन पंक्तियों में अनुप्रास अलंकार आप देख रहे हैं। साथ ही ब्रज भाषा, जो कि मैंने कहा था सूरदास की सभी पंक्तियां ब्रज भाषा में।